नमस्ते आज हम मोटापे के बारे में चर्चा करेंगे मोटापा क्यूं होता है? मोटापा मतलब क्या? मोटापा मतलब अपने शरिर में चर्वी की संख्या और साइज बढ़ जाने से मोटापा होता है ये क्यूं होता है? हम जो खाने में और पीने में जो calories होती है अपने जरूरत से ज़्यादा जब उनका सेवन किया जाता है और वो भार निकालने के लिए जब भी हम exercise नहीं करते तब वो calories अपने चर्वी में जाके बैठ जाते हैं और उनका size बढ़ा देते हैं बच्चे लोगों में size बढ़ने के साथ साथ इनके numbers भी बढ़ जाते हैं उस वज़े से जब ये बच्चों को properly पहले से ही वजन कम नहीं किये तो उनका वजन adulthood में कम करने के लिए बहुत प्रयास पड़ता है मुटा पा होना ये अच्छी बात है या बुरी बात है definitely बुरी बात है क्योंकि मुटा पा की वज़े से हमें बहुत सारी बिमारिया हो सकती है minor बिमारिया मतलब low self-esteem मतलब मुटा पे से जो शिकार patients जो होते हैं उनको depression की समस्या रहती है उनको मुटा पे की वज़े से अंदर hormones change होने से उनको diabetes हो सकता है उनको heart की बिमारिया हो सकती है उनको high blood pressure रहता है मुटा पे की वज़े से जादा वज़न घुटनों पे पढ़ने से उनको घुटनों के तकलिफ हो जाते है उनके daily exercises या daily जो भी चलने की लिए भी उनको दिक्कत हो जाती है मुटा पे की वज़े से औरोतों में infertility मतलब की बच्चे ना होना ये भी बिमारी बहुत बार देखी गई है इस सब से उपर आजकल मुटा पे के वज़े से intestine के cancers, uterus के cancers भी देखे गए है इस सब वज़े से मुटा पे का control रखना बहुत जरूरी हो गया है हमारे चैनल को subscribe करिए और notification पाने के लिए bell icon पे click करिए leave now, leave healthy, सिर्फ सुशुता के साथ